આसन्य मुल्य સા માટે એના માટે આપણે એક ઉધાહરણ જોઈએ ધારુકે આપણે મેડામાં ખરીદી માટે ગાયા છીએ मेडामा जुदि-जुदि वस्तुओ जोहिये छिये, खरीदवा माटेनी वस्तुओ नक्की करिये छिये, आतली वस्तुओ आपनने गमी छे, आने ए खरीदवी छे, पच्छी आपने जोहिसू, कि आपनी पासे केटला रूपिया छे, त्यारे आपने जणप्ती निर्णी करो सब्सेंड़ा एपने जणों पढ़ने जोहिसू, कि आ пойला पासे आटला पैसाचे ए आटला रूपिया छे, अने Все ख़रीदे सकेशू, त्यानों अंदजित शर्वाऴों अपने करिशू, कि आपने आतली बस्तुओ जोहिये छे, तैनों अंदजित शर्वाळों ऐटलो थ सेकास है आमाटे आपने आसन्द मुल्य ना अधारे सर्वालों के बाद बाकी करिये छिए आमाटे आपने चोक्कस आधार पर आसन्द मुल्य लई सर्वाला और बाद बाकी नो अंदाज मेड़वो पड़े छे अंदाज लगाओ 6530 वत्ता 181320 तो आपने एनी अंदाजी सित्तेर औने 18320 नू आसन्न मुल्य सू थाये छे ते नक्की करूँ पड़े आहीं 6517 नू 1,000 ना आजारे आसन्न मुल्य थासे 7,000 औने 18320 नू 1,000 ना आजारे आसन्न मुल्य थासे अधार हजार 6500 सित्तेल ए 7000 नी नजीक छे एटले आपने आसन्न मुल्य 7000 लईशू 82320 ए 8000 नी नजीक छे माटे आपने त्यानू आसन्न मुल्य 8000 लईशू अवे 7000 और अधार हजार नो सर्वाणों थसे 25000 तो आपेल दाखलानों अंदाजीक सर्वाणों थसे 25000 जो विजुएक उदारन जोईए अंदाट लगों 2780 वत्ता 430 अईपन मोटी संख्या 2780 छे तेथी 1000 ना आधारे आपने आसन्न मुल्य लखू पर से यहीं 2780 नू 1000 ना आधारे आसन्न मुल्य लखू से 13000 अने 430 नू 1000 ना आधारे आसन्न मुल्य लखू से सुन्य बन्ने ना आसन्न मुल्य 13000 अने सुन्य नो सर्वाणों थसे 13000 जे आपेल रकम नो अंदाजीत सर्वाणों थे आज रिते अंदाजित बादबाखी करी सकाई छे अंदाद लगाओ ओगण 3,888 ओच्छा 4,708 अही पन बन्ने संख्याना हजार ना आधारे आसन्न मुल्य लिवा पड़ से ओगण 3,888 ओच्छा नूँ वजार ना आधारे आसन्न मुल्य लिवा पड़ से 30,000 अने 14,708 नूँ वजार ना आधारे आसन्न मुल्य लिवा पड़ से 15,000 बन्ने ना आसन्न मुल्य नी बादबाखी तसे 15,000 माटे आपेल रकम नी अन्दाजित बादबाकी थसे 15,000 आरिते जड़प थी कोई पड़ रकम नूँ आसन्न मुल्य लिवा पड़ से 15,000